Welcome to Gamedev Hindi guys. तो आज मैं आपको ब्लेंडर में से यूनिटी इंजन में 3D Models को एक्सपोर्ट करना sikhaunga. हालांकि मैंने इस टॉपिक पे पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, लेकिन इस बार हम इस कार को यूनिटी गेम इंजन में एक्सपोर्ट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये कार एक लिमोजिन है। इसे मैंने बहुत ही लो पॉली में डिज़ाइन किया है और हमने ये चार टायर भी बनाए हैं और ये टायर है वो कार से सेपरेट है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये टायर गाड़ी से सेपरेट है। तो सबसे पहले हम अपने इस कार और टायर्स को सिलेक्ट कर लेंगे और हम फाइल में जाएंगे, एक्सपोर्ट में जाएंगे और एफ बी एक्स फॉर्मेट को सिलेक्ट कर लेंगे और मैं यहाँ रीनेम कर लेता हूँ तो लिमोसिन, और मैं अपने इस फोल्डर में एक्सपोर्ट कर देता हूँ। इस ट्यूटोरियल को फॉलो करने के लिए मैं आपको car export tutorial dot blend यानी कि इस ब्लेंडर प्रोजेक्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आप आसानी से इस ट्यूटोरियल को फॉलो कर पाए। फिर मैं यूनिटी इंजन में जाता हूँ। तो यूनिटी गेम इंजन में मैंने पहले से ये प्रोजेक्ट बना के रखा हुआ है। तो मैं यहाँ नया फोल्डर बना लेता हूँ, क्रिएट फोल्डर, और इसे नाम दूंगा मॉडल्स, और अपने इस कार मॉडल को ड्रैग कर दूंगा। तो हमारा ये कार का मॉडल यूनिटी में इंपोर्ट हो जाएगा और आप ये देख सकते हैं। तो मैं इसे अब हायरार्की में ड्रैग करता हूँ, लेकिन इस कार के साथ अपना टेक्सचर है वो इंपोर्ट नहीं हुआ है। तो मैं तो मैं टेक्सचर को इंपोर्ट करता हूँ। तो यह रहा टेक्सचर, तो मैं इसे यहाँ ड्रैग कर देता हूँ। वैसे मैं आपको इस Color Palette का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो आप ये देख सकते हैं कि मटेरियल हमारी कार पर लग चुका है, लेकिन इस वीडियो का टॉपिक ये नहीं है। तो जब मैं अपने कार को सिलेक्ट करता हूँ तो आप ये देख सकते हैं कि ये जो ब्लू एरो है यानी कि जी एक्सिस, वो हमारे कार की पीछे की तरफ है, लेकिन हमारे कार का जो फ्रंट है वो जी एक्सिस के ऑपोजिट साइड है। तो मैं अब यहाँ लिटिल एरो पे क्लिक करता हूँ और अपने इस बेस कार को सिलेक्ट करता हूँ। तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ रोटेशन एक्स एक्सिस पे माइनस नाइन्टी है, जी एक्सिस पे वन एटी है और स्केल हंड्रेड है, जो कि हमें नहीं चाहिए। हमें यहाँ रोटेशन में जीरो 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 चाहिए और स्केल में वन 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 चाहिए, और हमारी कार का जी एक्सिस भी कुछ इस तरह चाहिए कि जी एक्सिस आगे, वाई एक्सिस ऊपर और एक्स एक्सिस साइड में, ठीक है।
मैं आपको इस कार के टायर भी दिखाता हूँ। तो आप ये देख सकते हैं कि ये भी सही से इंपोर्ट नहीं हुए हैं। जैसे कि आप यहाँ रोटेशन ज़ीरो नहीं है और स्केल वन नहीं है। तो हम इस कार को सही तरीके से कैसे इंपोर्ट करें, तो मैं सबसे पहले इसको डिलीट कर देता हूँ और इस मॉडल को भी डिलीट कर देता हूँ शिफ्ट डी की से, और फिर से ब्लेंडर में जाता हूँ और अपने इस कार को सिलेक्ट करता हूँ और एन की प्रेस करूँगा। तो आप ये देख सकते हैं कि इसका रोटेशन जी एक्सिस में 180 है, जो कि हमें नहीं चाहिए। हमें यहाँ ज़ीरो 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 चाहिए और स्केल में वन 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 चाहिए। तो मैं ये टायर सिलेक्ट करता हूँ, वहाँ पे देख सकते हैं कि रोटेशन 180 है। और मेन बात यह है कि हमें जो ये गाड़ी का फ्रंट है वो ब्लेंडर के फ्रंट व्यू में रखना है। तो मैं वन प्रेस करता हूँ तो हम ये फ्रंट व्यू में आ जाएंगे, यानी कि फ्रंट ऑर्थोग्राफिक व्यू में। यानी कि हमारा जो कार का फ्रंट व्यू है वो नेगेटिव वाई एक्सिस में होना चाहिए। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये नेगेटिव वाई एक्सिस है। तो मैं अब क्या करता हूँ कि सारे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और रोटेट जी वन एटी करता हूँ, तो हमारी कार फ्रंट व्यू में आ जाएगी। तो मैं वन प्रेस करता हूँ तो आप ये देख सकते हैं कि हमारी कार फ्रंट व्यू में आ गई है। और मैं एन प्रेस करता हूँ तो यहाँ जी एक्सिस में रोटेशन 360 डिग्री दिखा रहा है। तो हम कंट्रोल ए दबाएंगे और रोटेशन और स्केल को अप्लाई कर देंगे, तो यहाँ रोटेशन ज़ीरो हो जाएगा और हमारे जो रोटेशन और स्केल है वो यूनिफॉर्म हो जाएंगे, यानी कि रोटेशन ज़ीरो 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 हो जाएगा सारे एक्सिस में और स्केल भी वन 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 हो जाएगा सारी एक्सिस में। तो मैं अब टायर सिलेक्ट करता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं कि रोटेशन और स्केल यूनिफॉर्म हो गए हैं और ये कार का बॉडी भी। तो आप सारे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करते देख सकते हैं कि सभी के स्केल और रोटेशन यूनिफॉर्म हो गए हैं। तो अब मैं फिर से सारे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और फाइल में जाता हूँ, एक्सपोर्ट में जाता हूँ और एफ बी एक्स फॉर्मेट को सिलेक्ट कर लेता हूँ और नाम देता हूँ लिमोजिन ज़ीरो वन। और यहाँ हमें सिलेक्ट करना है लिमिटेड टू सिलेक्टेड ऑब्जेक्ट, यानी कि हमने एक्सपोर्ट करने के लिए जितने भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया है वही एक्सपोर्ट होंगे। और हमें यहाँ अप्लाई स्केलिंग पे क्लिक करना है और यहाँ चेंज कर देना है F B X unit scale और यहाँ अप्लाई ट्रांसफॉर्म पे भी क्लिक कर देना है और एक्सपोर्ट कर देना है। तो फिर से हम unity में जाएंगे और हमारे लिमोजिन ज़ीरो वन को ड्रैग कर देंगे तो आप ये देख सकते हैं कि हमारा लिमोजिन वन इंपोर्ट हो चुका है unity में और मैं इसे हायरार्की में ड्रैग करता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा कार इस बार सही से इंपोर्ट हुआ है और हमारा कार का जो फ्रंट है वो unity के जी एक्सिस में फेस कर रहा है। और मैं अपने कार को सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसका फ्रंट भी जी एक्सिस में है और यहाँ रोटेशन ज़ीरो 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 है और स्केल वन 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 है, यानी कि यूनिफॉर्म है। और हमारे इस टायर को सिलेक्ट करता हूँ और आप ये देख सकते हैं कि टायर का जो जी एक्सिस है वो भी फ्रंट में है और यहाँ भी रोटेशन और स्केल यूनिफॉर्म है। आप चाहे तो दूसरे टायर्स को भी चेक कर सकते हैं, जैसे कि ये टायर हो गया और इसका भी जी एक्सिस फ्रंट में है और ये पिछला टायर का भी फ्रंट में है और इस टायर का भी जी एक्सिस फ्रंट में है और इसका रोटेशन और स्केल यूनिफॉर्म है। तो इस तरह आप किसी भी थ्री मॉडल को ब्लेंडर में से unity इंजन में सही तरीके से export कर सकते हैं। अगले वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि अपनी इस कार को किस तरह से ड्राइवेबल बनाते हैं और वो भी बिल्कुल आसान तरीके से बिना कोडिंग के। अगर आप इस वीडियो से कुछ सीखे हैं तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल Gamedev Hindi को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही गेम डेवलपमेंट के वीडियोस आपको मिलते रहे। और thank you for watching video.